Hello friends, welcome to mathematics world. Doctor Sonendra Gupta online class. Dear friend, जैसे कि आप जानते हैं मैं आपको दिसंबर 2023 के पेपर का सोल्यूशन करा रहा हूँ। सब सब्जेक्ट का नाम है M2। अभी तक हम क्वेश्चन नंबर वन, क्वेश्चन नंबर टू और क्वेश्चन नंबर थ्री सॉल्व कर चुके हैं और आप लोग के लिए बहुत बहुत धन्यवाद कि आप मेरे वीडियो लेक्चर को आप लाइक कर रहे हैं, साथ में फ्रेंड के साथ शेयर भी कर रहे हैं। जो मेरे चैनल पहली बार आए हुए हैं, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलेगा, जिससे कि आपको फर्दर नोटिफिकेशन मिलता रहे। साथ में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, क्योंकि अगर आप वीडियो को स्किप करेंगे, क्योंकि आप पढ़ रहे हैं मैथमेटिक्स, तो आपको समझ में नहीं आने वाला है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो पहले हम बात कर लेते हैं कि क्वेश्चन नंबर फोर में हमारे पास किस इस यूनिट से हमारे पास क्वेश्चन पूछे गए हैं और वो कितने नंबर के क्वेश्चन है और किस टॉपिक से वो क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो पहले हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। क्वेश्चन नंबर फोर में देखते हैं solve the partial differential equation x minus y p plus x y plus q equal to x z. Method का नाम हमें नहीं दिया हुआ है, केवल हमें सॉल्व करने को बोला गया है और आपसे बोला गया है कि वो क्वेश्चन जो है सेवन मार्क्स का है। लेकिन अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर हमारे पास p की पावर वन और q की पावर वन दी हुई है, तो ऐसी कंडीशन में ये क्वेश्चन जो है यूनिट नंबर हमारे पास थ्री का है और जो कि हमारे पास लीनियर पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन और फर्स्ट ऑर्डर फर्स्ट डिग्री से रिलेटिव है, जिसको हम दूसरी भाषा में लेग्रांजे इक्वेशन के नाम से जानते हैं। यानी कि इसका मतलब ये हुआ है क्वेश्चन नंबर फोर ए जो है वो लेग्रांजे मेथड से सॉल्व किया जाएगा। इसी का सेकंड पार्ट जो हमें दिया हुआ है solve p square plus q square y equal to q z by using Charpit method. इस क्वेश्चन में हमें ऑलरेडी हमें चारपिट मेथड स्पेसिफाई करके दे दिया गया है, जो भी हमारे पास non linear partial differential equation first order का टॉपिक हमारा कहलाता है। तो आइए वन बाय वन इन दोनों क्वेश्चन को देखते हैं और ये भी हमारे पास क्वेश्चन नंबर सेवन का question question number question seven marks का पूछा गया है और ये भी हमारा यूनिट नंबर थ्री का, यानी कि यूनिट नंबर थ्री से हमारे पास क्वेश्चन नंबर फोर पूरा पूछा गया है। यानी कि इसका मतलब ये हुआ है कि ये हमारा पूरा क्वेश्चन नंबर फोर जो है फोर्टीन मार्क्स का है। आइए अब इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। तो solve the partial differential equation x minus y p plus x y plus q equal to x z. जैसे कि मैंने आपको बताया कि हमारे पास ये इक्वेशन जो है ये लेग्रांजे को, जब भी अगर हमारे पास कोई इक्वेशन अगर लेग्रांजे का होता है तो उसको हम इस इक्वेशन से कंपेयर करते हैं P P plus Q Q equal to capital R से। और क्वेश्चन में मुझे साफ साफ दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर भाई कैपिटल पी जो है वो मेरे पास x माइनस वाई हो गया और कैपिटल क्यू जो है वो x प्लस वाई हो गया और कैपिटल आर जो है two x z plus two x z हो गया। अब इसके हम बनाएंगे ऑक्सिलरी इक्वेशन। जब भी अगर हमें लेग्रांजे इक्वेशन की अगर ऑक्सिलरी इक्वेशन बनानी होती है तो उसका स्टैंडर्ड फॉर्म जो होता है वो हमारा कहलाता है this is d x upon capital P, this is d y upon capital Q और d z upon capital R. Okay, तो अब मेरे पास क्वेश्चन के उसके अकॉर्डिंग मेरे पास लेग्रांजे के ऑक्सिलरी इक्वेशन बन जाएगी d x upon x minus y और d y upon x plus y और d z upon two x z. अब क्वेश्चन में हमारे पास क्या है, केवल दो ही हमारे पास इंडिपेंडेंट वेरिएबल x और y है, तो इसका मतलब ये है कि हमें यहाँ पर दो रिलेशन निकालने होंगे। एक बात का बिल्कुल ध्यान रखिएगा कि जब भी अगर हम लेग्रांजे इक्वेशन सॉल्व करें तो पहले देख लो कि हमारे पास कितने इंडिपेंडेंट वेरिएबल चल रहे हैं। जितने इंडिपेंडेंट वेरिएबल चलेंगे उतने ही आपको रिलेशन निकालने होते हैं, जिसको हम यहाँ पर फाइव सी वन और सी टू से रिप्रेजेंट करेंगे हमारे पास, राइट। आगे बात समझ में। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के हमारे पास जो मेथड है उसमें हम क्या करेंगे, पहले दो अपने पास इनकी हेल्प से हम यहाँ पर मल्टीप्लायर मेथड की हेल्प से सॉल्व करते हैं। आपके मन में आ रहा होगा कि सर ये मल्टीप्लायर मेथड कब लगाते हैं, कब हम यहाँ पर सब्स्टिट्यूशन मेथड लगाते हैं, कब यहाँ पर हमारे पास कोई और मेथड लगाते हैं। भाई देखो ये चीजें जो है केवल एक लेक्चर में समझ में आने वाले नहीं है। यहाँ पर मैं केवल इतना आपको बता रहा हूँ कि भाई क्वेश्चन किस प्रकार सॉल्व किया जा रहा है। अगर आपको इसके बारे में अगर कंप्लीट इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप लेक्चर के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइएगा, वहां पर लेग्रांजे के ऊपर तीन से चार वीडियो बनाए हुए, उन वीडियो को आप देखिएगा, आपको वहां पर समझ में आ जाएगा कि कब हमें सब्स्टिट्यूशन अप्लाई करना चाहिए, कब मल्टीप्लायर मेथड अप्लाई करना चाहिए या कभी हमें कोई दूसरा हमें मेथड यूज करना चाहिए। तो अभी हम यहाँ पर मल्टीप्लायर मेथड यूज करें। अब मल्टीप्लायर यहाँ पर क्या यूज करें वो समझ लीजिए। आप ध्यान से देखो, अगर मैं इस x minus Y को x plus Y के साथ ऐड करूँ तो मेरे को क्या मिलेगा, two y, sorry sorry two x मिलेगा। अब टू एक्स को मुझे हटाना पड़ेगा, तो मैं क्या करूंगा, अगर मैं इस z को अगर यहाँ से हटा दूं तो मेरे पास, और इस टू एक्स को इससे माइनस कर दूं तो मेरे पास क्या होगा, ये वैल्यू जीरो बन जाएगी। तो हमने क्या मल्टीप्लाई यहाँ पर यूज किया हुआ है, पहले वाले के अंदर हमने वन का मल्टीप्लाई किया हुआ है, दूसरे वाले के अंदर वन का मल्टीप्लाई किया और तीसरे वाले के अंदर माइनस वन अपॉन जेड का। क्यों? क्योंकि मुझे थर्ड टर्म को वहां पर माइनस साइन के साथ लेना है। तो मेरे पास क्या हो गया भाई, equal to one d x plus one d y minus d z upon z. मैंने पहले दो टर्म के अंदर इसमें वन का मल्टीप्लाई किया, इसमें वन का किया और यहाँ पर मैंने माइनस वन अपॉन जेड का कर दिया, तो ये हो गया। अब साफ साफ दिखाई दे रहा है कि y से y मेरा कैंसिल हो रहा है और x से x से हमारे पास टू एक्स कैंसिल हो रहा है, तो इसके अपॉन में आ गया जीरो। जब भी किसी भी मल्टीप्लाई के डिनोमिनेटर में यदि कोई जीरो आता है तो इसका मतलब ये होता है कि इसका न्यूमरेटर वाला टर्म जो होता है वो जीरो के इक्वल हो जाता है। क्यों क्यों होता है अब इक्वल इसके? क्योंकि इसके पीछे सिंपल सा एक रीजन है। इसके रीजन ये हमारे पास है क्योंकि ये जो नया रिलेशन हम जो निकालते हैं वो इन तीनों रिलेशन के बराबर होता है। और यदि हम जानते हैं कि अगर मेरे पास मान लो किसी क्वेश्चन में अगर ए अपॉन बी लिखा हो और किसी में सी अपॉन जीरो लिखा हो तो मैं आराम से वहां पर सी इक्वल टू जीरो लिख सकता हूँ, है ना। तो इसी बेसिस पे मैंने यहाँ पर dx plus d y minus d z upon z को मैंने जीरो के इक्वल लिख दिया। आगे बात समझ में इतना। अब मैं इसको सिंपल इंटीग्रेट करता हूँ तो भाई वन का dx का इंटीग्रल क्या होगा, x, dy का होगा y और वन अपॉन z का होगा log z equal to c one. तो हमारे पास पहला जो रिलेशन आ गया वो हमारे पास आ गया जैसे x plus y minus log z equal to c one. Clear है पॉइंट इतना? अब बात करते हैं इसका सेकंड हम रिलेशन निकालना चाहते हैं। अब सेकंड रिलेशन निकालना चाहते हैं तो हमने क्या करा, पहले दो रेशियो को ध्यान लिया, बिल्कुल ध्यान समझिएगा क्योंकि ये क्वेश्चन थोड़ा अजीब अलग तरीके का क्वेश्चन ही है। हमने पहले दो रिलेशन हमने रिलेशन को लिया, हमने हमने dx के साथ x plus Y को मल्टीप्लाई कर दिया और dy के साथ x minus Y को हमने मल्टीप्लाई कर दिया। तो यहाँ पर मिल गया x dx plus y d, dx और x dy minus y dx। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, इस y dy को हम शिफ्ट कर देंगे लेफ्ट हैंड साइड पर, तो हमारे पास क्या मिल जाएगा x dx plus y dy और y dx को हम यहाँ पर यहाँ शिफ्ट कर देते हैं। प्रॉब्लम ये है कि हमें इस वाले पोर्शन को तो मैं आराम से इंटीग्रेट कर सकता हूँ, लेकिन इस वाले पोर्शन को मैं डायरेक्ट इंटीग्रेट नहीं कर पाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पर मेरे पास एक कॉम्बिनेशन लग रहा है x d y minus y d x. अब देखिए मैं थोड़ा ध्यान से समझिएगा, मान लो अगर मैं y अपॉन एक्स को अगर मैं डिफ्रेंशिएट करना चाहता हूँ, क्या करना चाहता हूँ, y अपॉन एक्स को अगर मैं डिफ्रेंशिएट करना चाहता हूँ तो मेरे पास क्या मिलेगा, मुझे मिलेगा this is x square x d y minus y d x. इतना समझ में आ गया, ठीक है। तो मुझे ये वाली टर्म यहाँ पर दिख रही है, तो x d y minus y d x. अब मैंने यहाँ पे क्वेश्चन में क्या करा कि मेरे पास क्या है कि यहाँ पर x d x y d y को भी करना, तो मैंने यहाँ पर x square plus y square का दोनों तरफ डिवाइड कर दिया है। इससे बेनिफिट हमें क्या मिलने वाला है, तो इससे बेनिफिट हमें क्या मिलने वाला वो समझिए आप। मान लो मेरे पास tan inverse y upon x है। अब tan inverse y upon x को अगर मैं डिफ्रेंशिएट करना चाहता हूँ तो tan inverse y को अगर मैं डिफ्रेंशिएट करूंगा तो बच्चों मुझे क्या मिलेगा, this is one upon one plus y square upon x square, और यहाँ क्या मिलेगा मुझे, this is the x d y minus y d x upon x square. तो इस एक्स स्क्वायर से ये एक्स स्क्वायर कैंसिल होगा तो नीचे कितना बचेगा मेरे पास x square plus y square, तो जो मेरे पास ऑलरेडी है। तो इस टर्म को बनाने के लिए मैं ऐसा कर रहा हूँ, तो ये थोड़ा क्वेश्चन अजीब है, थोड़ा सा ध्यान रखना है। अब देखिए जो मेरे पास ये वाली टर्म जो लिखी हुई है, अगर मैं नीचे वाले को अगर टी मान लेता तो देखो ऊपर वाली पूरी वैल्यू आ रही है कि नहीं आ रही, क्योंकि एक्स स्क्वायर का डिफरेंस होता है टू एक्स, वाई स्क्वायर का होता है टू वाई, तो मैं इस पूरी टर्म को लिख सकता हूँ one upon two d log x square plus y square, और ऊपर और नीचे मैंने एक्स स्क्वायर का डिवाइड कर दिया तो मेरे पास ये टर्म इस प्रकार से लिखी जाती है। और इसका जो डेरिवेटिव होता है वो हमारे पास इस ये होता है, जो कि मैंने ऑलरेडी आपको यहाँ पर करके बताया हुआ है। क्लियर है? अब हम क्या करेंगे, क्योंकि ये दोनों टर्म जो मेरे पास है डेरिवेटिव फॉर्म में, अगर मैं इसको अगर इंटीग्रेट करूंगा तो मेरे पास यहाँ पर ये डी वाला टर्म हट आएगा और प्लस सी वन जुड़ आएगा। तो मेरे पास क्या आ गया, integrating on both side we get one upon two log x square plus y square equal tan inverse y upon x plus c two.
इस टर्म को हमने यहाँ पर शिफ्ट कर दिया तो मेरे पास आ गया one upon two log x square plus y square minus tan inverse y upon x equal to c two. तो इस प्रकार से मेरे पास सेकंड रिलेशन आ गया। तो पहला रिलेशन क्या था मेरे पास, u equal to c one, u की वैल्यू मेरे पास क्या थी, x plus y minus one, x plus y minus log z, है ना। इसी प्रकार ये दूसरा रिलेशन मिला, दिस is, इसको मैं कहता हूँ v बराबर सी टू, तो मेरे पास ये v कहला गया। अब इन दोनों को हम कॉम्बिनेशन के फॉर्म में लिखते थे, कैसे लिखते थे भाई कॉम्बिनेशन के फॉर्म में, phi of u b equal to zero. और जो भी हमें लेग्रांजे से ये सॉल्यूशन मिलता है उस सॉल्यूशन का नाम जो होता है वो हमारा कहलाता है जनरल मेथड। क्या कहलाता है, जनरल मेथड। तो जनरल मेथड यहाँ पर लिखा जाता है। यदि अगर आपको नाम याद नहीं होता है तो आप रिक्वायर्ड सॉल्यूशन लिख दीजिए। ओके, तो आई होप आपको ये सॉल्यूशन समझ में आया होगा और वीडियो को जल्दी से फटाफट लाइक कर दिएगा, अपने फ्रेंड के साथ शेयर जो कर दिएगा, जिससे कि उनको भी इस video lecture का फायदा मिल सकता हो। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर बी की, यानी कि इसी के सेकंड क्वेश्चन की बात करते हैं। Solve p square plus q square y equal to q z by using Charpit method. अब देखो इस क्वेश्चन में हमसे चारपिट मेथड के बारे में पूछा गया है। अगर आपको आपने मेरा वीडियो प्रीवियस वीडियो देखे होंगे जिसमें मैंने आपको जून 2023 के क्वेश्चन सॉल्व करवाए थे, उसमें भी ये क्वेश्चन पूछा गया था। यानी कि ये क्वेश्चन जो है आपका रिपीटेशन फॉर्म में आपका आया हुआ है। तो ओवरऑल देखें कि दिसंबर 2023 के अंदर जो पेपर जो हुआ है उसमें हमारे पास 3 से 4 क्वेश्चन ऐसे थे जो हमारे रिपीटेशन फॉर्म में हैं। तो आपको मैं एक सजेशन देना चाहूंगा कि आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को जरूर सॉल्व करिएगा, जिससे क्या हो अगर वो क्वेश्चन आते तो आपको उन क्वेश्चन को आप आसानी से सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, चलिए अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है। अब चूंकि मैं चार पेज मेथड से सॉल्व करना था, p square plus q square y equal to q z होगा, हमने y का अंदर मल्टीप्लाई कर दिया, p square y plus q square y minus q z हो गया, और हमने यहाँ पर f को ले लिया p square y plus q square y minus q z. अब हम क्या करेंगे, इस f को एक बार x के लिए करेंगे, एक बार y के लिए डिफरेंट करेंगे, एक बार z के लिए करेंगे, एक बार p के लिए करेंगे और एक बार q के लिए करेंगे। ओके, तो हमारे पास del f upon del x मिल जाएगा जीरो, y के लिए करेंगे तो del f upon del y मिलेगा p square plus q square, del f upon del z मिलेगा only minus q, del f upon del p मिलेगा टू पी वाई, ओके, और del f upon del q जो मिलेगा वो मिलेगा two q y minus z. अब यहाँ पर हम यूज करेंगे चारपिट की ऑक्सिलरी इक्वेशन। ये ऑक्सिलरी इक्वेशन आपको अच्छी तरीके से याद होना चाहिए। याद करने का तरीका ये होता है कि पहली टर्म p कहलाती है, dp होती है, दूसरी dq होती है, फिर dz होता है, फिर dx होता है, फिर dy होता है। इस तरह से अगर आप इस इक्वेशन को याद करेंगे तो कभी भी आपसे गलती नहीं होगी। तो चारपिट की ऑक्सिलरी इक्वेशन क्या है, dp upon del f upon del x plus p del f upon del z सेकेंड टर्म है del upon del y plus q del upon del z. तीसरी टर्म है d z upon minus p del upon del p minus del q del upon del q. चौथी टर्म मेरे पास है d x upon minus del upon del p और लास्ट टर्म मेरे पास है minus del upon del q। इन सब वैल्यू को हम यहाँ पर अब रख देते हैं। रखने के बाद हमें कुछ ऐसी स्थिति यहाँ पर मिलाई मिलाई दिखाई देगी। अब देखिए यहाँ पर इस क्यू स्क्वायर से क्यू स्क्वायर हमारा कैंसिल हो रहा है, तो हम क्या करते हैं कि पहले दो रेशो को हम यहाँ पर ले लेते हैं। इससे फायदा क्या होगा कि पी से पी भी हमारा कैंसिलेशन में आएगा। ओवरऑल हम इस चार्पिट की ऑक्सिलरी इक्वेशन करना क्या चाहते हैं, हम यहाँ पर पी और क्यू की वैल्यू को निकालना चाहते हैं और पी और क्यू हम इस प्रकार से निकालना चाहते हैं कि जब पी निकाले तो क्यू नहीं आना चाहिए, क्यू निकाले तो पी नहीं आना चाहिए, कि पी और क्यू जो होना चाहिए एक दूसरे से इंडिपेंडेंट होना चाहिए। ठीक है, अगर एक दूसरे से इंडिपेंडेंट नहीं होंगे तो हमारा सॉल्यूशन को कंप्लीट नहीं कहलाएगा। आ गया बात समझ में? तो अब हम क्या करते हैं, हमने देखा कि यहाँ पे हमारे पास पी से पी कैंसिल हो रहा है, हमने यहाँ पर पी को डीपी के साथ मल्टीप्लाई कर दिया और माइनस साइन को डीपी के साथ ले लिया। अब यहाँ पर हमने दोनों तरफ इंटीग्रेट कर दिया, तो पी का इंटीग्रल हो गया p square upon two, q का इंटीग्रल हो गया क्यू स्क्वायर अपॉन टू और हमने कांस्टेंट सी वन की जगह ए स्क्वायर बाय टू ले लिया। ए स्क्वायर बाय टू लेने के पीछे रीजन ये है कि हमारा टू कैंसिलेशन में आएगा तो सॉल्व करने में हमें थोड़ी सी आसानी होगी। तो मेरे पास p square plus q square equal to a square मिल गया। अब आपके मन में होगा सर आपने तो बोला अभी कहते हैं पी और क्यू एक दूसरे से फ्री होना चाहिए, अभी तो नहीं हुए। तो भाई देखो सिंपल सी बात है, अभी फ्री नहीं हुआ, हमें फ्री बनाना है। तो फ्री बनाने के लिए हम क्या करेंगे, p square plus q square को हम इक्वेशन नंबर वन में रख देंगे। अब इक्वेशन नंबर वन मेरे पास क्या थी भाई, हमारे पास इक्वेशन नंबर वन थी p square plus q square y equal to q z था, है ना। तो मेरे पास मेरे को इसकी वैल्यू मिल गई, तो इस पूरे की वैल्यू कितनी मिल गई मुझे, ए स्क्वायर मिल गई, तो मैंने ए स्क्वायर रख दिया। तो a square y equal to q z हो गया, तो मेरे पास क्यू इक्वल टू मिल गया a square y upon z. अब देखो जो मैंने क्यू निकाला है वो हमारे पास पी से फ्री है, लेकिन पी तो अभी क्यू से फ्री हुआ नहीं, तो हम क्या करेंगे इक्वेशन नंबर टू में फिर से रख देंगे। अब इस क्यू को उठा के इक्वेशन नंबर टू में रख देंगे, तो p square plus a square y upon z का whole square equal to a square मिलेगा। तो पी स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा a square minus a to the power four y square upon z square. हमने क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो a square z square minus a to the power four y square upon z square हो जाएगा। अब दोनों के ऊपर हमने रूट ले लिया, दोनों के ऊपर रूट लेंगे तो ऊपर से मिलेगा मुझे ए कॉमन और नीचे से मिल जाएगा जेड, तो मेरे पास आएगा z square minus a square y square. तो अब जो मेरे पास पी आया है वो हमारे पास क्यू से फ्री हो गया है। तो मेरे पास पी और क्यू मैंने इस प्रकार से निकाल लिया जो एक दूसरे से फ्री है, यानी कि एक दूसरे से इंडिपेंडेंट है। अब हम dz equal to p d x plus q d y के अंदर पी और क्यू की वैल्यू को सब्स्टिट्यूट करेंगे, तो यहाँ पर हमने पी को रख दिया और यहाँ पर हमने क्यू को रख दिया। क्लियर है इतना? अब अपने हमारे क्वेश्चन के अपॉन में डिनोमिनेटर में जेड चल रहा है, तो हम जेड का हम यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, तो z d z equal to a under root z square minus a square y square d x plus a square y d y मिलेगा। अब इस ए स्क्वायर वाई को हम यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड पर शिफ्ट कर देंगे, है ना। क्या मिलेगा, z d z minus a square y d y equal to a under root z square minus a square y square d x. और इस पूरी टर्म को हम इसके अपॉन में शिफ्ट कर देते हैं, तो क्या मिलेगा, z d z minus a square y d y upon under root z square minus a square. हम क्या करते हैं, दोनों तरफ इसको इंटीग्रेट कर देते हैं। इस वाले पोर्शन में कोई दिक्कत है नहीं, क्योंकि हमारे पास सीधे सीधे क्या मिल जाएगा, ए एक्स प्लस सी मिल जाएगा। प्रॉब्लम मेरे पास इस वाले हैंड पर है, तो इस वाले हैंड को हम सॉल्व कैसे करेंगे, तो ध्यान से देखिए। अगर मैं यहाँ पर इस पूरी वैल्यू को अगर टी मान लेता हूँ, क्या मान लेता हूँ, टी मान लेता हूँ, तो मैंने क्या करा, z square minus a square y square को टी मान लिया, तो जेड स्क्वायर का डिफरेंस कितना होगा, two z d z, a square y square कितना हो गया, two a square y d y equal d t. तो मेरे पास z d z minus a square y d y equal d t by two हो गया। उठा के हमने इक्वेशन में रख दिया, तो one upon two under root one upon root t, और वन अपॉन रूट टी को मैं जानता हूँ इसका इंटीग्रल क्या होता है, टू रूट टी होता है, टू से टू मेरे पास कैंसिलेशन में आ गया, है ना। टी कितना था मेरे पास, under root z square minus a square minus z square minus a square y square equal to x plus c. तो यही मेरे पास वो रिक्वायर्ड सोल्यूशन है। एक वहाँ यहाँ पर मैं एक आपको चीज़ बताना चाहूँगा, जब भी अगर हम ये सोल्यूशन निकालते हैं तो इस बात का ध्यान रखना है कि जो फाइनल आंसर जो आएगा उसमें केवल दो ही आर्बिट्रेरी कांस्टेंट आना चाहिए जो हमारी तरफ से इंट्रोड्यूस होंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं कि इस क्वेश्चन के अंदर मेरे पास केवल दो ही आर्बिट्रेरी कांस्टेंट आ रहे हैं, एक आ रहा है मेरे पास ए और दूसरा आ रहा है सी। अगर इसके अंदर तीसरा आर्बिट्रेरी कांस्टेंट आ गया जो क्वेश्चन में मौजूद ही नहीं है, तो ऐसी कंडीशन में वो हमारा कंप्लीट सोल्यूशन नहीं कहलाएगा। तो ये जो हमने सोल्यूशन निकाला इसको बोलते हैं कंप्लीट सोल्यूशन। तो डियर फ्रेंड्स, आपको मेरा वीडियो लेक्चर कैसे लग रहे हैं मुझे जरूर बताइएगा भाई। लेक्चर के मैं कमेंट बॉक्स में अपने बारे में बता दिया कि आपको वीडियो लेक्चर कैसा लग रहा है, साथ में भाई लाइक जरूर कर दो, इसमें कंजूसी करने की जरूरत नहीं है। तो thank you for watching my channel doctor Sonendra Gupta, thank you so much.